यही तो सवाल है। शराबबंदी विधानमंडल की भावना का सम्मान है। शराबबंदी आदरणीय प्रधानमंत्री जी के दिए हुए मंतव्य का सम्मान है। शराबबंदी जीवन दशा के बदलाव की कहानी कहता है और महिलाओं का खास करके जो महिलाओं की मांग पर यह हुआ है, कौन ऐसा परिवार होगा जिसके अंदर में यह कहा जाएगा कि शराब शराबबंदी खत्म कर दिया जाए? हमें तो नहीं लगता है।
बिहार एनडीए में इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं है। लगातार बिहार एनडीए के चारों घटक दल आपस में ही बयानबाजी कर रहे हैं। जेडीयू और बीजेपी लगातार शराबबंदी कानून को लेके जो बयानबाजी का दौर है वो जारी है। बात करेंगे बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और JDU mlc neeraj kumar हमारे साथ है। नीरज जी, जिस तरीके से बयानबाजी हो रही है, बीजेपी लगातार शराबबंदी कानून को लेकर समीक्षा की बात करी, कैसे देख रहे हैं?
इसको बार बार स्पष्ट करने की जरूरत है नहीं। और आज का दिन तो बड़ा महत्वपूर्ण दिन है, जब बिहार जैसे राज्य ने पूर्वोत्तर क्षेत्र में पुलिस एकेडमी जो हमारा राजगीर में बना है उसको केंद्रीय गृह मंत्रालय भारत सरकार ने बेस्ट संस्था कहा है, सर्वश्रेष्ठ। ये तो उपलब्धि का दिन है। अब एनडीए का जो घटक दल है, नेतृत्व पर कोई मतभेद, सात निश्चय पार्ट टू पर मतभेद, और शराबबंदी के बारे में तो केवल एक लाइन मेरे लिए महत्वपूर्ण है कि राजनैतिक रूप से हम एक दूसरे से नहीं जुड़े हुए थे 2017 जनवरी 5 जनवरी को, तब आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने यह कहा कि माननीय नीतीश कुमार जी ने सराहनीय फैसला लिया है, सभी दल को सहयोग करना है। तो जो आलोचना करने की बात आलोचना करते हैं तो उनको भी तो सहयोग करने का निर्देश है। तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी की भावना का सम्मान होगा कि नहीं, यह महत्वपूर्ण विषय है।
लेकिन लगातार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष इन समीक्षा की बात कर रहे हैं, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के कार्यों पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
अरे किस बात, अरे कौन, किस बात की समीक्षा होनी चाहिए? हम तो यही समीक्षा या क्रियान्वयन, माने शराबबंदी का समीक्षा हो जाए कि रहेगा कि नहीं रहेगा, भाई उसके मानक है ना। समी-, अगर, अगर समीक्षा नहीं होता तो कैसे राजस्थान से लेकर करके, पंजाब से लेकर करके, हरियाणा से लेकर स्मगलर लोग को हम लोग पकड़ के ले आते। और देश के जिन राज्यों में शराबबंदी है वहां ऐसी घटनाएं होती हैं, जहां नहीं है वहां भी होती है, लेकिन प्रशासन अगर कार्रवाई करने में शिथिलता बरते तो बात समझ में आती है। और कानून तो सर्वसम्मत पास किया, कानून बनाने में भी, संकल्प लेने में भी, ह्यूमन चेन में भी, और एनडीए के विधायक दल के बैठक में भी, तो क्या वो सारे मा-, जो मानक तय किए गए थे जिसके आधार पर समर्थन, संकल्प, कानून बनाने में एक मुश्त, क्या वे बे-, बेमानी है? इसका मतलब उसका कोई औचित्य नहीं। दल के विधायक लोग दोनों हाथ से उठ, वो हाथ उठा करके कह रहे हैं उसका कोई औचित्य नहीं है।
यही तो सवाल है। शराबबंदी विधानमंडल की भावना का सम्मान है। शराबबंदी आदरणीय प्रधानमंत्री जी के दिए हुए मंतव्य का सम्मान है। शराबबंदी जीवन दशा के बदलाव की कहानी कहता है और महिलाओं का खास करके जो महिलाओं की मांग पर यह हुआ है, कौन ऐसा परिवार होगा जिसके अंदर में यह कहा जाएगा कि शराब शराबबंदी खत्म कर दिया जाए? हमें तो नहीं लगता है। वो ऐसा परिवार नहीं होगा इस बिहार में जो यह कहे, परिवार में जो बच्चे हैं, महिलाएं हैं, वो कहें कि शराबबंदी खत्म हो जाए।
नीरज जी, ये आप करें शराबबंदी खत्म ना हो कोई परिवार नहीं, लेकिन आप ही के सहयोगी दल हम कहती है कि जब तीन कानून वापस हो सकते हैं तो नीतीश कुमार शराबबंदी कानून क्यों नहीं वापस कर, कोऑर्डिनेशन कमेटी की लगातार मांग कर रहे हैं।
जो भी बोलते हैं सबके तो नेता है ना, और सबके मंत्रिपरिषद में माननीय सदस्य हैं, तो सदन के नेता से भी भेंट होते रहती होगी, भेंट होती होगी ना।
जी। जी। जी।
ऐसा तो नहीं है क्योंकि हम लोग के यहाँ तो हर मंगलवार को कैबिनेट होता है, तो सबके तो प्रतिनिधि वहाँ मौजूद है भाई। तो अपनी राय व्यक्त करने का, और माननीय मुख्यमंत्री जी तो लगातार संवाद करते रहते हैं हर लोगों से, जो भी जो भी घटक दल है या आम तौर पर जो विधायिका में लोग हैं, चाहे प्रमुख लोग हैं, उनसे बातचीत होते रहती है।
जी।
तो अपनी जो भी भावना हो दल का, किसी को भी अधिकार प्राप्त है, लेकिन दल की भावना व्यक्त करना अपना अधिकार है। और एनडीए के जो घटक दल है वो तमाम लोग तो उपस्थित रहते हैं भाई। माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने शराबबंदी के बारे में क्या बोला? कहा कि शराबबंदी सही है।
जी।
माननीय सुशील मोदी जी ने क्या बोला? ये से भी महत्वपूर्ण है ना। तो जो पक्ष में बात बयान आता है वो दरकिनार कर दी जाते हैं, और थोड़ा सा दाएं बाएं रहा उसको प्रमुखता मिल जाती है।
एक और बात है, मुकेश सहनी है लगातार कह रहे हैं कि बीजेपी को चेतावनी भी दे रहे हैं कि हम सरकार बना लेंगे नीतीश कुमार और हम के साथ, बीजेपी को दिक्कत है तो चले जाए, इस तरीके की बातें कर रहे हैं।
ये सब ये सब ये दोनों दल के बीच का मामला है, ये हमारे बीच का नहीं है।
जी।
और उन्होंने माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व पर सात निश्चय पार्ट टू पर हर एक राजनीतिक दल अपना अपना बयान देता है। मूल विषय होता है लोक कल्याणकारी कार्यक्रम और नेतृत्व। अगर इसमें कोई मतभेद की बात आवे, मनभेद की बात आवे, तब महत्वपूर्ण होता है।
लेकिन आपके साथ सरकार बनाने की बात कर रहे हैं, बीजेपी को साइडलाइन करने की बात कर रहे हैं।
तो अरे भाई, उनका मंतव्य है ना, संख्या बल है ना, विधानमंडल के अंदर वो अपना अपनी भावना व्यक्त कर रहे हैं, उन उसका प्रत्युत्तर भी दिया जा रहा है, तो वो जाने, उनका काम जाने।
जी। एक आखिरी सवाल है, उत्तर प्रदेश में चुनाव हो रहे हैं, आज आपके जो चुनाव प्रभारी उन्होंने कहा कि आज आखिरी डेट है, आज के बाद हम अपनी उम्मीदवारों की घोषणा कर देंगे। कैसे देख रहे हैं बीजेपी अभी तक कोई?
नहीं, इस संबंध में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने तीन महीना पहले संभवतः राष्ट्रीय परिषद की बैठक में केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह जी को अधिकृत किया है।
जी।
अब वो और पार्टी ने अपनी औपचारिक सूची वहां के प्रदेश अध्यक्ष को राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने निर्देशित कर दिया है।
कि गठबंधन की बात आदरणीय रामचंद्र राव कह रहे हैं, जो भी उसका नतीजा हो, नहीं तो फिर अपना उम्मीदवार हम लड़ाएंगे।
आज आखिरी दिन है, अर्जी कर
अब इस संबंध में राष्ट्रीय नेतृत्व का मसला है, नहीं हम लोग का प्रदेश का मसला है, हम उस पर कैसे अद्यतन जानकारी दे पाएंगे।
तो ये थे हमारे साथ neeraj kumar, जिन्होंने हमारे तमाम सवालों के जवाब दिए। इससे जुड़ी तमाम खबरें Live Bihar देखते रहेगा। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।